तुला राशि सितंबर 2021। ग्रहों का सहयोग कम फिर भी लाभ उत्तम। फूक से दिया तो बुझ सकता है, लेकिन अगरबत्ती नहीं, क्योंकि जिससे सुगंध की उत्पत्ति होती है उसे कोई बुझा नहीं सकता। सभी को साथ में लेकर चलने के लिए, सही संतुलन बनाए रखने के लिए तुला राशि के जातक जाने जाते हैं। सभी को साथ लेकर चलना, सभी से प्रेम करना, सभी के साथ मीठी बातें करना, सभी के समस्याओं का समाधान करना, सही संतुलन बनाए रखना आपका स्थायी भाव है। उस अनुसार आप सभी के साथ मित्रता का व्यवहार रखते हैं। नमस्कार, मैं Astro Guruma Dr Jyoti Joshi आप सभी ज्योतिष प्रेमियों का हार्दिक स्वागत करती हूँ। हम सितंबर 2021 के राशिफल का अध्ययन कर रहे हैं। आज के भाग में हम तुला राशि के भविष्य का विश्लेषण करेंगे। तुला जातकों के लिए यह सितंबर महीना कैसा रहेगा, इस पर हम विस्तार से वार्तालाप करेंगे। इस राशि भविष्य का आप लाभ उठाएं, साथ ही अपने मित्रों और रिश्तेदारों के साथ उनके राशि के अनुसार राशिफल को साझा करना न भूलें। व्यक्तित्व व्यक्तित्व की दृष्टि से विचार करें तो कुल मिलाकर जब हम किसी महीने के राशिफल को देखते हैं तो राशि स्वामी की स्थिति अत्यंत महत्वपूर्ण होती है, क्योंकि आपका व्यक्तित्व राशि स्वामी की स्थिति पर निर्भर होता है। तदनुसार आपका राशि स्वामी शुक्र इस ग्रह महीने की शुरुआत में आपके व्यय स्थान पर नीच अवस्था में है। हालांकि वहां उपस्थित बुध ग्रह द्वारा उसका नीच भंग हो रहा है, तो उस स्थिति से आपको लाभ प्राप्त होगा। भाग्येश और राशि स्वामी की युति आपके व्यय स्थान में हुई है, जो आपके व्यक्तित्व को एक नया अर्थ प्रदान कर रही है। अर्थात इस अवधि में आपके विचार विदेश की ओर आकर्षित होंगे कि घर से कहीं दूर जाए और वहाँ नौकरी व्यवसाय करने का प्रयास करें। यह भावना आपके मन में तीव्र हो सकती है। 6 सितंबर को राशि स्वामी आपके राशि में प्रवेश करेंगे और वहाँ से आपके व्यक्तित्व में शुभ बदलाव होंगे। अर्थात जो मूल गुण है कि सभी को साथ लेकर चलना, सही संतुलन बनाए रखना, सभी की मदद करना, इनमें वृद्धि होगी। साथ ही जब व्यय व्यय स्थान में होता है और राशि स्वामी राशि में होता है तो एक विपरीत राजयोग की निर्मित होती है, जिससे राशि स्वामी अधिक मजबूत होता है।
इस माह में आपको लाभ की प्राप्ति भी होगी। संक्षेप में कहे तो यह महीना आपके व्यक्तित्व को समृद्ध करे। कुटुंब कुटुंब की दृष्टि से विचार करें तो यह महीना तुला जातकों के लिए कठिनाइयाँ और संघर्ष से भरा रहेगा। महीने की शुरुआत में आपका कुटुंबेश लाभ स्थान में विराजमान है। इसे हम धनेश लाभ स्थान में कह सकते हैं। यह अत्यंत शुभ स्थिति मानी जाती है, लेकिन वह आपको केवल 6 सितंबर तक ही प्राप्त होगी। उसके बाद आपका कुटुंबेश मंगल ग्रह लाभ स्थान से व्यय स्थान में प्रवेश करेगा, अर्थात वह मित्र की राशि से शत्रु ग्रह की राशि में प्रवेश करेगा, तो इससे नकारात्मक प्रभाव उत्पन्न होंगे। फलस्वरूप पारिवारिक खर्च, कलह, संघर्ष, विवाह या परिवार से दूर जाने की प्रवृत्ति जीवन साथी के लिए खर्च करना पड़ सकता है। हालांकि इस अवधि में आप अपने माता-पिता के सहयोग एवं आशीर्वाद से मुद्दे को सही प्रकार से सुलझाते हुए प्रगति की ओर अग्रसर रहेंगे। मेहनत एवं परिश्रम की दृष्टि से विचार करें तो इस महीने में तुला जातकों को सम्मिश्र फल प्राप्त होंगे, क्योंकि आपके परिश्रमेश गुरु महाराज कुंभ राशि में विराजमान है। वे वक्री अवस्था में आपके पंचम भाव से गोचर कर रहे हैं, लेकिन 14 सितंबर को मकर राशि अर्थात आपके चतुर्थ भाव में प्रवेश करेंगे। वहाँ नीच अवस्था उन्हें प्राप्त होगी। हालांकि वहाँ उपस्थित शनि महाराज द्वारा उनका नीच भंग होगा, फिर भी वक्री अवस्था के गुरु महाराज आपके परिश्रम पर निश्चित ही कुछ प्रतिकूल प्रभाव डालेंगे। आपका उत्साह लगातार कम होता जाएगा। आपके मन को निराशा घेर सकती है। ऐसी विपरीत स्थिति में आपको अपने इच्छा शक्ति के बल पर परिश्रम करना होगा, वही आपके लिए लाभकारी रहेगा। वास्तु, वाहन, भूमि, सुख शांति के दृष्टि से विचार करें तो यह महीना तुला जातकों के लिए अत्यंत लाभकारी सिद्ध होगा, क्योंकि आपके चतुर्थ स्थान पर शनि महाराज शश योग का निर्माण कर रहे हैं। पंच महापुरुष योगों में से एक अत्यंत शुभ योग होता है, जिससे आपको अवश्य ही लाभ प्राप्त होगा। जब गुरु महाराज आपके चतुर्थ स्थान में प्रवेश करेंगे तो वे नीच अवस्था में होंगे और वहाँ शनि महाराज स्वराशि के हैं, अर्थात गुरु महाराज का नीचत्व भंग होगा। फलस्वरूप उनसे भी आपको लाभ की प्राप्ति होगी। वास्तु, वाहन दोनों ही दृष्टि से यह स्थिति आपके लिए लाभकारी सिद्ध होगी, जिसका आप पूरा सदुपयोग करना चाहिए।
शिक्षा शिक्षा एवं इष्टदेव के सहयोग के दृष्टि से विचार करें तो आपके पंचमेश स्व राशि में विराजमान है, किंतु वह पंचम स्थान के व्यय से यात्रा कर रहे हैं। फलस्वरूप इस अवधि में आपको कठिनाइयों का सामना करना होगा। शिक्षा में बाधाएं उत्पन्न होगी, अधिक परिश्रम करना होगा, अर्थात अधिक अध्ययन करना तुला जातकों के लिए आवश्यक है, तब ही आप अपेक्षित सफलता प्राप्त कर सकते हो। आप किसी भी क्षेत्र में पढ़ रहे हो, इस अवधि में आपको अधिक अध्ययन करने की सलाह दी जाती है, क्योंकि जब भाग्य साथ नहीं देता है, ग्रहों से उचित सहयोग प्राप्त नहीं होता है, तो सफलता पाने के लिए अधिक परिश्रम करना यही एकमात्र विकल्प होता है। स्वास्थ्य, कर्ज, प्रतिस्पर्धी, शत्रुओं की दृष्टि से विचार करें तो इस माह में तुला जातकों को अत्यंत सतर्क रहना होगा, क्योंकि स्वास्थ्य से संबंधित समस्याएं उत्पन्न होना, मीठा खाने की लालसा बढ़ने जैसी समस्या उत्पन्न हो सकती है, या जिन्हें डायबिटीज है उन्हें इस बात का विशेष ध्यान रखना है कि शुगर न बढ़े, वजन न बढ़े। प्रतिस्पर्धियों से भी आपको संघर्ष करना होगा, क्योंकि आपके षष्ठेश गुरु महाराज वक्री अवस्था में है। हालांकि अभी तक वे शुभ स्थिति में थे, लेकिन 14 सितंबर को वे मकर राशि में प्रवेश करेंगे और नीचत्व को प्राप्त होंगे। फलस्वरूप इस अवधि में प्रतिस्पर्धियों एवं शत्रुओं की गतिविधियों में वृद्धि हो सकती है। कहीं न कहीं उसका आप पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ेगा, इसलिए आपको अत्यंत सतर्क रहना होगा। नौकरी एवं व्यवसाय की दृष्टि से विचार करें तो जो तुल जातक व्यवसाय व्यापार कर रहे हैं उनके लिए यह महीना अत्यंत लाभकारी और इच्छाओं की पूर्ति का होगा। उसकी तुलना में जो जातक नौकरी कर रहे हैं उनके लिए लाभ की प्राप्ति थोड़ी कम रहेगी। दूसरे पखवाड़े से व्यावसायिक जातकों को भी अप्रत्याशित खर्चों का सामना करना होगा। खासकर वे जातक जिनका साझेदारी में व्यवसाय या व्यापार है उन्हें भारी नुकसान उठाना पड़ सकता है। इसीलिए इस अवधि में बिना पूरा पड़े किसी भी कागज पर हस्ताक्षर न करें, उसके प्रति अत्यंत जागरूक रहे, वही आपके लिए लाभकारी होगा। भाग्य भाग्य की दृष्टि से विचार करें तो यह महीना तुला जातकों के लिए बड़े ही सौभाग्य का रहेगा, क्योंकि आपका भाग्येश बुध ग्रह आपके व्यय स्थान में लेकिन आपकी मूल त्रिकोण राशि में विराजमान है।
अर्थात यह स्थिति बहुत लंबी यात्रा और उससे प्राप्त होने वाले लाभ को दिखा रही है। साथ ही परदेश गमन योग, विदेश में स्थित जातकों को लाभ जैसे लाभ के विभिन्न अवसर प्राप्त होंगे, उनका आपको सदुपयोग करना चाहिए। कर्म कर्म की दृष्टि से विचार करें तो तुला जातक अत्यंत कर्म प्रधान होते हैं, लेकिन आप हार्ड वर्क से अधिक स्मार्ट वर्क को प्राथमिकता देते हो। तदनुसार इस माह भी आपका स्मार्ट वर्क जारी रहेगा। विशेष रूप से महीने का पहला पखवाड़ा लाभकारी होगा, अर्थात नौकरी एवं व्यवसाय में भले ही संघर्ष की स्थिति हो, लेकिन पहले पखवाड़े में आपको अवश्य ही लाभ की प्राप्ति होगी और दूसरे पखवाड़े में संघर्ष जारी रहेगा। इसी को ध्यान में रखते हुए आपको इस महीने में अपने काम की योजना बनानी चाहिए। लाभ लाभ की दृष्टि से विचार करें तो यह महीना तुला जातकों के लिए अत्यंत लाभकारी सिद्ध होगा। एक ओर जहां कई ग्रहों से असहयोग, कई स्थानों से असहयोग की स्थिति उत्पन्न होगी, वहीं दूसरी ओर आपको लाभ की प्राप्ति अवश्य होगी। इस अवधि में लाभ के साथ आपको मनोकामना पूर्ति के कई अवसर प्राप्त होंगे। आपकी कई सुप्त इच्छाएं पूरी होगी, जिनका आपको सदुपयोग करना चाहिए ताकि अधिक से अधिक लाभ आप प्राप्त कर सकें। व्यय एवं परदेश गमन की दृष्टि से विचार करें तो तुला जातकों को महीने के दूसरे सप्ताह के बाद कुछ अप्रत्याशित खर्चों का सामना करना पड़ सकता है। आपके लिए परदेश गमन के योग बन रहे हैं, उससे आपको लाभ प्राप्त होगा। अन्य यात्रा के भी योग बन रहे हैं और उनसे भी आपको लाभ की प्राप्ति होगी, इसलिए आपको उसका पूरा उपयोग करना चाहिए। अशुभ एवं शुभ दिन। हर दिन हर किसी के लिए समान नहीं होता है। जीवन सुख दुख उतार चढ़ाव से भरा है। उसके अनुसार महीने के कुछ दिन सभी के लिए बेहद शुभ होते हैं तो कुछ दिन अशुभ, तनाव और संघर्ष से भरे होते हैं। इस अवधि में हम कैसा व्यवहार करते हैं, इससे हमारी सफलता निर्धारित होती है। उस दृष्टि से विचार करें तो तुला जातकों के लिए दो, ग्यारह और बीस यह दिन शुभ होंगे। इसीलिए आपको प्रयास करना है कि इन दिनों में सबसे आवश्यक कामों को पूरा कर सके। साथ ही नौ, अठारह और अट्ठाईस यह दिन आपके लिए अशुभ होंगे, तो हो सकता है इन दिनों में आपका संघर्ष बढ़ेगा। इसलिए आपको इन दिनों का उचित नियोजन करना होगा, जिससे आपका मानसिक स्वास्थ्य बना रहेगा।
उपाय, सांसारिक जीवन में अनेक कठिनाइयाँ आती है, वास्तु संबंधी प्रश्न होते हैं, पारिवारिक समस्याएं उत्पन्न होती है। उस अनुसार भगवान श्री कृष्ण के बारह मंत्र है। यदि हर कोई उन मंत्रों का जाप करता है तो हम जीवन के प्रतिकूल समय में उपयुक्त समाधान प्राप्त कर सकते हैं या उससे बाहर निकलने का मार्ग खोज सकते हैं। लेकिन हर किसी के लिए उन बारह मंत्रों का जाप करना कम से कम वर्तमान काल में संभव नहीं है। इसीलिए हमने राशि के अनुसार मंत्रों को विभाजित किया है। उसके अनुसार तुला जातक ओम श्रीम ह्रीं क्लीं श्री कृष्णाय गोविंदाय गोपीजन वल्लभाय श्रीम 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 इस अत्यंत सरल मंत्र का प्रतिदिन जाप करें तो उन्हें सकारात्मक परिणाम प्राप्त होंगे। विशेष रूप से इस भाद्रपद माह में, जिसमें गणेश चतुर्थी, महालक्ष्मी, अनंत चतुर्दशी, श्राद्ध पक्ष शुरू होने वाला है। इन सब बातों का विचार करें तो आपको इस उपाय के लिए शुभ फल प्राप्त होंगे। तो मुझे लगता है कर्क जातकों के लिए यह महीना कैसा रहेगा, यह समझने के लिए इतनी जानकारी पर्याप्त है। इसलिए हम यही रुकते हैं। अगले भाग में हम वृश्चिक राशि के संदर्भ में विस्तार से वार्तालाप करेंगे। धन्यवाद। शुभम भवतु। जय ज्योतिष।
Please like, share and subscribe the channel. और हाँ, बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।